नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं आप लोग? आज मेरा पहला सवाल पूरे हिंदुस्तान से और मुंबई पुलिस से, कहां छुपा के रखा है साहिल भाई को? क्यों उठाया इस तरीके से आपने साहिल भाई को? मुंबई पुलिस इस तरीके की गुंडागर-, गुंडागर्दी आखिर कब तक? कौन से कानून को फॉलो करते हैं आप लोग? कौन से नियम के बद से चलते हैं आप लोग? भारत में रह के एक अलग कानून खेल रहे हो आप लोग। आखिर क्यों सहे हम आपकी गुंडागर्दी? अगर साहिल भाई का स्टेटमेंट इतना ही बुरा लगा था तो कोई कार्यवाही करने से पहले आप उनके लोकल पुलिस को इन्फॉर्म करते। ऑल the way आप मुंबई से फरीदाबाद आते हो और आते हो और उठा के लेकर चले जाते हो उनको। ना ही कोई उनके लोकल पुलिस थाने में कोई इन्फॉर्मेशन है, ना ही कोई लेटर है, ना ही कोई नोटिस है, ना ही आपने उनको कोर्ट में बुलाया, ना ही उनके नाम पे कोई समन जारी की, ना ही उनके परिवार को इन्फॉर्म किया। आते हो और बोलते हो कि आप सीबीआई से हो और क्राइम ब्रांच, क्राइम ब्रांच से और लेकर चले जाते हो, क्योंकि सिविल यूनिफॉर्म में पहनकर घूम रहे हो और आप लोग लेके चले गए उनको। क्यों नहीं उनके प्रति आपने कोई भी एक्शन लेने से पहले कोई लेटर जारी की? और ऐसी क्या मिर्ची लग गई आपको? मतलब दोस्तों, आज हम एज अ यूट्यूब पे अपनी अभिव्यक्ति और अपनी आजादी है, हम इतने आजाद हैं और हमें इंसाफ का हक है। हमें जानना है कि SUSHANT के साथ क्या हुआ, हमें जानना है दिशा सालियान के साथ क्या हुआ। तो मतलब हर कोई इस तरह अनसेफ है। आज इन्होंने साहिल भाई को उठाया, कल सुमन पांडे को उठाकर लेकर जाएंगे ये लोग, और हम इस तरह चुप बैठ के तमाशा देखें। आज आप लोग मुझे कह रहे हैं बहुत सही बहुत सही करो, हम आपके साथ हैं, लेकिन आज कहाँ है साहिल भाई के साथ जो साथ है लोग? क्यों नहीं आवाज उठा रहे हैं? क्यों नहीं बोलते कि आखिर कहाँ गए साहिल भाई? और मैं पूछती हूँ मुंबई पुलिस कब तक चलेगी ये गुंडागर्दी? खुलेआम गुंडागर्दी कर रहे हो आप लोग। हाथ में हथियार दे देते हो, जाओ निर्मम हत्या करो, पालघर के साधुओं को बीच रोड पे, बीच सड़क पे कुचलवा देते हो, मरवा देते हो, हत्या करवा देते हो, और उस वक्त कोई कानून नहीं है आपका। दिशा सालियान के साथ बेरहमी से क्या हुआ उसके साथ सबको पता है, सबको दिख रहा है, पर आपको मुंबई पुलिस नहीं दिख रही। उसके प्रति कोई आपका कोई ड्यूटी नहीं है, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, सिर्फ गुंडागर्दी। एक मिनट में घोषित कर देते हो, घोषणा कर देते हो 14 जून को कि हाँ सुशांत सिंह राजपूत ने, एक बड़े कलाकार ने आत्महत्या कर लिया। उसके प्रति कोई ड्यूटी, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं, वहां भी गुंडागर्दी, दहशतगर्दी। खुले आम एक लड़की इतने दिन से आपके पुलिस स्टेशन में आके गुहार लगवा रही है, लगा रही है कि मैं भूख हड़ताल पे बैठ जाऊंगी, मेरे साथ इतनी बदसलूकी हुई है, AdityaKashyap ने मेरे साथ रेप करने की कोशिश की है, पर वहां पर आपका एक भी नहीं चलता। वहां पे आपकी हमदर्दी पूछ रहे हो किसको? अनुराग कश्यप को। और उस लड़की के प्रति आपका कोई ड्यूटी नहीं, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं। लड़की रोड पे बैठती है, बैठ जा, लोग, लड़की का हत्या हो जाता है, हो जा, लड़की को भी किसी अगले दिन फांसी पे टंग दिया जाता है, तो आप आत्महत्या देने को तैयार हो उसको और छुपा दोगे। उसके लिए कोई ड्यूटी नहीं, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आपकी।
क्यों? दिशा सालियान का बॉयफ्रेंड कहाँ गया? दिशा सालियान का बॉयफ्रेंड उसको ढूंढने के लिए आपके पास वक्त नहीं है। पूरी दुनिया पूछ रही है कहाँ है दिशा सालियान का बॉयफ्रेंड जो सारी सच्चाई जानता है, जो उस दिन फ्लैट में था, लेकिन उसको ढूंढने के लिए आपके पास वक्त नहीं है। लेकिन मुंबई से ऑल द वे फरीदाबाद आकर एक यूट्यूबर को उठा के ले जाने का वक्त है आपको। He was, he is a warrior, और हम जैसे लोगों को आपके पास उठाने का टाइम है। क्यों? एक एक्स नेवी ऑफिसर सिर्फ एक कार्टून के मैसेज फॉरवर्ड करता है और उस फॉरवर्डेड मैसेज के लिए आप उसको बीच रोड पे एक वृद्ध इंसान को बेरहमी से पिटवाते हो, उसकी आंखों को फोड़ देते हो। ये गुंडागर्दी, दहशतगर्दी क्यों? खुलेआम मुंबई में कश्मीर का आजादी के लिए आपके यहाँ मुंबई में नारे लगते हैं, एक अलग ही गुट बनी हुई है, फिर उसके लिए आपका कानून नहीं है। ये गुंडागर्दी, दहशतगर्दी क्यों? आखिर क्यों? वहीं पे जब रिया चक्रवर्ती आपके ऑफिस में पांच पांच घंटे के लिए आती है, पूछताछ होता है, तो वहां पे चाय समोसे सर्व किए जाते हैं, मैडम को पैम्पर किए जाते हैं, मैडम को दुपट्टा साफ किया जाता है। आखिर क्यों ये दहशतगर्दी, ये गुंडागर्दी क्यों? वहीं पे कोई आप सरकार के खिलाफ एक शब्द बोलता है, कुछ भी गलत कहता है, अगर ठाकरे सरकार के लिए किसी ने कुछ बोला, आपने उसको गंजा कर दिया। क्यों? वेस्ट बंगाल में कोई उठकर आता है, कोई कुछ बोलता है, आपका पुलिस टीम चला जाता है वेस्ट बंगाल, कोलकाता में उसको मार कर आता है। क्यों ये गुंडागर्दी और दहशतगर्दी क्यों और कब तक? क्यों सहे हम आपकी गुंडागर्दी? कौन से कानून के किताब में ऐसा लिखा हुआ है कि अलग स्टेट में अलग ही, भारत का अलग अलग स्टेट अलग अलग नियम कानून बनाएगा? आखिर क्यों सहे हम आपकी गुंडागर्दी? आज मैं बोल रही हूं आपको, आप मुझे भी उठाकर ले जाओगे? और आपको क्या लगता है मुंबई पुलिस ये सिविल वर्दी में आके आपकी क्राइम ब्रांच की टीम आएगी और यहाँ पे उठा के लेके चले जाएगी और भारत की जनता चुप बैठ के तमाशा देखेगी? मतलब हमारी कोई मूल्य नहीं है। जैसे सुशांत भाई को मार दिया आपने, गुंडागर्दी फैला रखी कि अब सबको मारते जाएंगे एक एक करके, जो भी सुशांत भाई के लिए आवाज उठाएगा। कंगना रनौत ने उठाया तो आपने दिन दहाड़े उनके पहुंचने से पहले उनका ऑफिस तोड़ दिया, पालघर के साधुओं को यूं बेरहमी से मरने को छोड़ दिया और हत्या करवा दी। तो आखिर ये गुंडागर्दी, ये दहशतगर्दी आखिर क्यों? दोस्तों कहां है साहिल भाई? कहां छुपा के रखा है इन लोगों ने साहिल भाई को? आखिर क्या कर रहा है साहिल भाई के साथ ये लोग? हमें न्याय चाहिए। ReleaseSahilChaudhary, साहिल भाई को रिलीज करो, इसके नारे लगने चाहिए। कुछ टाइम में अभी क्या होगा, गणेश अंकित जो सुशांत के दोस्त है राजघाट पे, उन्होंने अनाउंस किया है कि दो अक्टूबर को दिल्ली आकर वो धरना पे बैठेंगे, भूख हड़ताल करेंगे। आप एक काम करो, दो अक्टूबर में बहुत टाइम उठा लो दोनों को, बहुत अप्रोच है आप लोगों का, अपने नियम चलाते हो, अपने कानून चलाते हो आप लोग।
सेंट्रल गवर्नमेंट, भारत के कानून, भारत का संविधान कुछ नहीं है आपके लिए। आखिर क्यों नहीं बोलता कोई? आखिर क्यों चुप है ये भारत सरकार? क्यों इस तरह की गुंडागर्दी को सह रहे हैं ये लोग? क्यों नहीं वहां पे राष्ट्रपति नियम लागू हो जाता है? आखिर हम क्यों, कब तक बर्दाश्त करें? हमारे एक एक इंसान जो आज सुशांत भाई के इंसाफ की लड़ाई लड़ रहा है, उसकी जान को खतरा है। क्यों? क्योंकि आप बेबी पेंगुइन को बचाने की कोशिश कर रहे हो। अरे इंसानों से बचा लोगे, सरकार से बचा लोगे, पुलिस से बचा लोगे, एनसीबी से बचा लोगे, सीबीआई से बचा लोगे, पर वो सुशांत सिंह राजपूत, मैं एक बार फिर से बोलूंगी, महाकाल का भक्त है, तांडव करेंगे महाकाल तुम्हारे पूरे राष्ट्र पे, तुम्हारे पूरे परिवार पे। कब तक बचा लोगे? पापी घड़ा एक दिन फूटेगा, और ऐसा घड़ा फूटेगा कभी तुम्हें कुछ सुकून से एक दिन की राहत चैन की नींद नहीं सोओगे, तुम और तुम्हारा पूरा खानदान। क्यों इतनी नाइंसाफी, क्यों? दोस्तों कहाँ है साहिल भाई? आज आवाज उठाओ आप मेरे साथ कि साहिल भाई को रिलीज करो। आज साहिल भाई को उठाया, कल सुमन पांडे को उठा के लेके चले जाएंगे। या मेरे तरह बहुत सारे यूट्यूबर हैं, बहुत ऐसे वॉरियर हैं जो हमें, आप सब लोग जो आज मुहिम चला रहे हैं, जो इंसाफ की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम सबके जान को खतरा है। हमारे जान की सुरक्षा कौन करेगा? क्योंकि हम तो हार नहीं मानेंगे। कल की डेट में जब राजघाट पे आज इनके लिए भूख हड़ताल होगा सुशांत भाई के लिए, तो मैं सबसे पहले आगे मिलूंगी वहां पे, मैं बैठूंगी वहां पे आकर। तो क्या आप मुझे भी उठाकर ले जाओगे? क्या दिल्ली आना आपके लिए बहुत आसान है? तो कब तक, आखिर कब तक हम सहेंगे इस चीज को? आप रिपब्लिक भारत में एक दिन दहाड़े एक पत्रकार को उठाकर लेकर अरेस्ट कर देते हो, रिपब्लिक टीम को एक लेटर भेज देते हो, चैनल बंद करवाने की धमकी देते हो। इसका मतलब जो भी आपके खिलाफ एक शब्द बोलेगा आप उसका गला रेतवा दोगे। क्यों? इतने सारे दंगे हो रहे हैं, इतने सारे आतंक चीज फैल रहे हैं मुंबई में, इस चीज पे आप कोई एक्शन नहीं लेते हो। पर जो भी सुशांत के लिए इतनी चीजों, अगर कोई गलत चीज के लिए आवाज उठाता है, आपकी सरकार के लिए एक शब्द बोलता है, तो आप तो उसको मारवा दोगे। मोदी जी के बारे में इतने लोग इतना चीज गलत बोलते हैं, फिर तो अगर एक एक को उठा के भरना शुरू करें तो पता नहीं कितने सेल्स भर जाएंगे। दोस्तों आखिर हम क्यों सहें ये गुंडागर्दी, ये दहशतगर्दी? इस आजाद देश में भी क्या हमें बोलने का अधिकार नहीं है? दोस्तों मुझे आज आपके सहारे की जरूरत है, क्योंकि हमें, आपको और हर एक दूसरे को जो सुशांत भाई के लिए इंसाफ की लड़ाई के लिए लड़ रहा है, इंसाफ के लिए लड़ रहा है, कंगना रनौत के लिए लड़ रहा है, दिशा सालियान के लिए लड़ रहा है, पालघर के साधुओं के लिए लड़ रहा है, या PayalGhosh के साथ जाके खड़ा होता है, वो सब महाराष्ट्र पुलिस के लिए गलत है। क्योंकि इनके लिए एक वही नियम है जो मोहम्मद पहले एक रूल करते थे, जो कुछ भी बोलो उसका गला रेत देते हैं ये लोग, तो वही ये काम कर रहे हैं। मुंबई पुलिस बी अलर्ट, भारत की जनता से इतने पंगे ना ले।
ठाकरे सरकार, विथ ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, आंखें खोलिए अपना। पुत्र मोह में इतना भी गलत मत करें कि पूरा ये अधर्म इतना ज्यादा फैल जाए जिसको कि संभालना आपके लिए मुश्किल हो जाए। दोस्तों please, this is the time for unity, this is the time for togetherness. हमें एकजुट होकर अब इसका जवाब देना होगा, क्योंकि एकता में बल है, हमें कोई नहीं तोड़ सकता। बी टुगेदर, बी यूनाइट, ये वक्त आ गया है अब। जय हिंद दोस्तों।